हलो प्रेंट आज हम सीगेंग प्रस्णावली 2.5 क्लास 9 क्विश्चन नम्बर 11 मां गुड़न खन गयात कीजिए तो क्विश्चन दिये 27 एक्सक्यू वाई क्यू प्लस जेट क्यू माइनस 9 एक्स वाई जेड तम ने एक सर्सम का याद रखनी है कौन सी एक्स क्यू प्लस वाई क्यू प्लस जेड क्यू माइनस 3 एक्स वाई जेड बरावर क्या होता है एक्स प्लस वाई प्लस जेड कोश्टक के अंदर फिर कोश्टक में X square plus Y square plus Z square minus X Y minus ZX minus Y Z minus ZX ठीक है ie ҈ सरसं का is question से मिलती है तो इस सरसं का हम लगा देंगी ठीक है हुआ हम इसको क्याный एसको Record 27 में है क्या यह इस form में निकलना है ठीक है गुड़न खंड कियात करना है ठीक ॉप सब्ड़नखन को क्या ले हें तीन एक्स क्यू प्लस वाई क्यूब अ प्लस जेट को क्यूब माइनस यहां के नौए एक्स वाई जेट है यहां 3x बनाना तो हम लिख देंगे 3x कतना है हमारा 3x y कितना है y z कितना है z ठीक है इस फॉम में बन गया 3 x y z x हमारा क्या है तो मैं हमार लेंगे x वरावर क्या है 3 x है y बराबर y है z बराबर z है तो सर्व समिका से सर्व समिका से काँ सी x q प्लस y q प्लस z q माइनस 3 x y z बराबर क्या होता है x प्लस y x q प्लस z ठीक है कोश्टक बन एक्स स्क्वर प्लस y स्क्वर प्लस z स्क्वर माइनस x y माइनस y z माइनस z x ठीक है तो हम क्या करेंगे तो हम महां रख देंगे इसमें इस फॉर्म में है इस फॉर्म में जिसको इस फॉर्म में लखना है तो एक्स प्रावर क्या है थ्री एक्स है तो हम लग देंगे 3x ठीक है प्लस y कितना है y प्लस z जेड है ठीक है अभी यहां रख देंगे x पार कितना है 3x 3x के स्कौयर प्लस y के स्कौयर प्लस z z के स्कौयर आ जाएगा माइनस x कितना है 3x 3x y माइनस yz जेड़ वाई जेड माइनस जेड़ एक्स की जगए त्री एक्स ठीक है बंद कर देंगे को इसको सॉल्व बकल लेंगे और कितना जाएगा थ्री एक्स प्लस वाई प्लस जेड़ इतना ही रहेगा तीन का खोलेंगे तो नौँ एक्स स्क्वेर आ जाएगा प्लस वाई स्क्वेर प्लस जेड़ स्क्वेर माइनस यहां के आ जाएगा तीन एक्स वाई माइनस वाई जेड यहां के आ जाएगा माइनस का तीन का गुणा आ जाएगा त्री एक्स जेड़ आ जाएगा इसको कुष्टक बंद कर देंगे यह हमारा गुड़न खंट हो गया आंसर आ जाए कुष्ट्चन नंबर बारमा दिया है सत्यापित कीजिए कुष्ट्चन दिया है x q plus y q plus z q minus 3 x y z बराबर एक बटा दो कुष्टक x plus y plus z कुष्टक बन x minus y का whole square plus y minus z का whole square और z minus x का whole square इसको हम solve करेंगे कैसे इसमें पूच रहा है सत्यापित कीजिए कि यह इसके बराबर है या नहीं तो हम इसको solve करेंगे तो हमको यह निकालना है solve करके ठीक है तो हम लिखेंगे एक बटा दो x plus y plus z इसको खोल लेंगे x minus y का whole square क्या होता है x square plus y square minus 2xy ठीक है इसी प्रकार y minus z का whole square खोलेंगे तो y square plus z square minus 2 y z आ जाएगा ठीक है इसी प्रकार और खोल लेंगे किसको इसको तो z square plus x square minus 2 z x ठीक है यह हमारा कोश्टक बन ठीक अब इस क्वावल सौर्प कर लेंगे कितना आ जाएगा एक बटा दो x plus y plus z इसमें क्या है इसमें क्या है एक्स स्क्वाइर एक्स स्क्वाइर तो क्या लेकिंगे 2 x square ठीक है y square y square plus plus के जोड़ जाएगे 2 y square इसी प्रकार जेड़ स्क्वाइर जेड़ स्क्वाइर तो plus के 2 z square ठीक है अभी इसी प्रकार क्या है 2 minus का 2 x y ठीक है minus 2 y z minus का 2 z x ठीक है कोश्ट टक बंद ठीक अभी स्कॉर्ट सौलब कर लेंगे एक बटा दो x plus y plus z इस सम्में 2 है तो हम 2 क्या कर लेंगे कॉमा तो हमने बार निकाल लिया क्या बचा x square plus y square plus z square minus x y minus y z minus z x ठीक तो हम क्या करेंगे तो ये 2 से ये 2 कट जाएगा बटे में ये उपर है ठीक है तो क्या आगया x plus y plus z क्या आगया x square plus y square plus z square minus x y x y minus y z minus z x ठीक है तो मने सर्षमिका कौन सी पढ़ी है लेगे सर्षमिका से सर्षमिका से ठीक कौन सी x cube plus y cube plus z cube minus 3 x y z ब्रावर के दिये था x plus y plus z x square plus y square plus z square minus x y minus y z minus z x ठीक है तो ये इसकी बरावर था ये ये तो हमारा ये x plus y plus z x square plus y square plus z square minus x y y z z z x ये इसके बरावर है तो हम इसकी जगे हम ये लिख सकते हैं तो हम लिख देंगे सर्षमिका से ठीक है तो कितना आजाएगा x cube plus y cube plus z cube minus 3 x y z कितना होगा ये ही तो हम को सिद्द करना था ये हमारा answer आजाएगा question नम्मर त्यारा दिया है ये दि x plus y plus z बरावर 0 हो तो दिखाईए कि x cube plus y cube plus z cube बरावर 3 x y z x है ठीक है तो इसको हम कैसे solve करेंगे हम लिखेंगे सर्षमिका हमने पढ़ी है कौन सी सर्षमिका कौन सी x cube plus y cube plus z cube minus 3 x y z बरावर क्या होता है x plus y plus z x square plus y square plus z square minus x y minus y z minus z x यही तो थी सर्षमिका जिसको हम दिया क्या है x plus y plus z बरावर 0 हो तो तो हमको अगर x plus y plus z बरावर 0 हो तो यह हमको दिखाना है जिसमें हम x plus y बरावर 0 रख देंगे क्या रख देंगे तो दिया है क्या दिया है x plus y plus z बरावर क्या दिया है जीरो तो तो क्या जाएगा x cube plus y cube plus z cube minus 3 x y z बरावर क्या जाएगा क्या दिया है x plus y बरावर 0 रख देंगे जीरो यह क्या जाएगा x square plus y square plus z square minus x y minus y z minus z x ठीक है तो हमने पढ़ा क्या है अब यह संख्या है अगर इसका इसमें गुणा होगा 0 का इसमें तो क्या जाएगा 0 ही आ जाएगा जब हम किसी भी संख्यागा गुणा करेंगी 0 में तो 0 ही आ जाएगा ठीक है तो क्या जाएगा x cube plus y cube plus z cube minus three xy जेड बरावर किया जाएगा zero ठीक है तो अब इसको हम सेड ले जाएंगे तो किया जाएगा x q plus y q plus z q minus का सेड जाएगा तो किया जाएगा plus का three x y z यह हम को सिद्ड करना था question दिखाया था दिखाएए कि x q plus y q plus z q बरावर three x y z यह हमारा आगया यही हमारा क्या जाएगा? answer question no.4 क्या है क्या है? वास्तों में गनों की परिकलपना किये बिना किनी लिकिट में चिवे क्किरतै कमान घ्याद कीजिए तो हमारा question दिया है माइनस बारा का टूब पलस साथ का टूब पलस क्या? 5 का कलूब तो हमें यह क्या रखे हैं, X,Y,Z, ठीक है, तो X,Y,Z, तिन तुन, तीनों का अगर मान हम जोड़ेंगे, तो 12, 5, 17 7, 5, 12 ये प्लस का ये माइनस का, तो क्या जाएगा, तीनों का अगर जोड़ेंगे, तो क्या जाएगा, 0 तो तुमने अभी पिछले क्वेश्चन में पढ़ा है क्या एक्स प्लस वाई प्लस जेड बरावर अगर जीरो है तो तुमारी सर्सम्का क्या जाती है तुमारी सर्सम्का एक नहीं जाती है सर्सम्का एक्स क्यूब प्लस वाई क्यूब प्लस जेड क्या जाती है थ्री एक्स वाई जेड क्या जाती है तो अगर एक्स वाई जेड यहां है इन दोनों के मान क्या है जोडने में क्या रहा है जीरो बारा साथ पांच बारा प्लस के यह माइनस का तो क्या रहा है जीरो तो हम सर्सम् लिए थी एक्स क्यूब प्लस वाई क्यूब प्लस जेट क्यूब तो हम इसको क्या लिखेंगे एक्स बरावर हम क्या दिया है तो मान लेंगे एक्स बरावर हम माइनस बारा है वाई बरावर 7 है Z बराबर 5 दिया है ठीक है तब इसको इसमें रख देंगे मान तो माइनस 12 का क्यूब प्लस 7 का क्यूब प्लस 5 का क्यूब क्या जाएगा 3 X कितना है माइनस 12 तो 12 Y कितना है 7 Z कितना है 5 जिसको गुणा करने में यमारा क्या जाएगा 1260 यह यह मारा आंसर आजाएगा कि विश्चन मच्चा उद्में के दूसरा है 28 का क्यूब माइनस 15 का क्यूब माइनस 13 का क्यूब ठीक है जिसको भी विसी प्रकार करेंगे तिन माइनस 15 और माइनस 13 इन दोनों को जोड़ें कितना आजाएगा 20 और प्लस कट 20 यानि कि एक्स प्लस वाई प्लस जेड ब्रावर क्या है जीरो तम सर्फ सम्का कौँछ लगाएंगे सर्फ सम्का एक्स क्यूब प्लस वाई क्यूब प्लस जेड क्यूब ब्रावर क्या होता है थ्री एक्स वाई जेड तो एक्स ब्रावर क्या दिया है एक्स ब्रावर क्या दिया है एक्स ब्रावर क्या दिया है थाईस वाई ब्रावर दिया है माइनस 15 जेड ब्रावर दिया है माइनस 13 ठ ठीक है जिसको हम एक्स का मान रख देंगे एक्स वाई जेट के मान यहां रख देंगे तो अठाइस का क्यूप कि पिलस माइनस पंद्रह का क्यूप कि पिलस माइनस त्यारा का क्यूप कि ब्रागर किया जाएगा थ्री एक्स कितना है अठाइस वाई कितना है माइनस पंदरा जेट कितना है माइनस त्यारा ठीक है अब इसका हम क्या करेंगे इसका हम गुणा कर देंगे तो क्या जाएगा 16388 हमारा आंसर आजाएगा यहां माइनस माइनस है यह क्या जाएगा माइनस का गुणा होगा तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा प्लस का 16388 ठीक है पिछले कोस्चन में क्या था यहां माइनस था तो माइनस था तो यहां माइनस यह माइनस ही रहेगा ठीक है माइनस का कितना आएगा माइनस का 1260 आएगा ठिक अगर आपको ये वीडियो पसंद आजा तो वीडियो को लाइक करें हमारे चैनल फ्री कोचिंग सेंटर को सस्क्राइब करें धन्नवाद